Hello student, welcome back to my channel, I am Jashri Yadav So, बच्चो, आज हम class 12th का accounts कर रहे हैं 3rd chapter के मैं आपको practical questions करा रही हूँ That is your change in profit sharing ratio among existing partners So, last class में मैंने आपको 12th question तख करा दिया था आज हम 13th question करेंगे चलो फिर इस video को start करते हैं Find out the capital employed from the following information अब यहाँ पे आपको goodwill calculate नहीं करनी है बच्चे यहाँ पे आपको capital investment जो आपने capital investment आपको question में दी होती थी आपको वो निकालनी है यहाँ पे ठीक है capital employed है हमारा capital investment थी तो normal rate NRR आपको given है 12% profit आपको 3 years का यहाँ पे given है और goodwill भी यहाँ पे आपको given है ठीक है 3 years purchase of super profit 150,000 तो इस question को आप हम कैसे करेंगे देखो जैसे आप 10 तक आपने match करी है जिसमें आपको formula में जो जो आपको given है वो value put करेंगे तो जो हमें निकालनी है वो हमारा निकल जाएगा राइट वैसे हमें यह वाला question करना है इधर 13th question देखो क्या क्या given है भई हमें goodwill given है ठीक है तो सबसे पहले तो हमारा super profit निकल जाएगा इधर से goodwill का formula क्या होता है हमारा goodwill equals to super profit into number of year purchased number of years purchased right अब goodwill हमें given है कितनी 150,000 तो goodwill तो हम यह लिख लेंगे 150,000 super profit हम यहां पर given नहीं है question में right तो super profit हम as it is लिख लेंगे super profit into number of year purchased हमें कितना given है 3 years तो into यहां पर डिवाइड हो जाएगा तो यह हमारा कितना निकल आएगा भई 350,000 हमारा क्या निकल आया super profit अब देखो अब question में हमें secondly क्या चीज़ें दी हुई है भई profit given है तो इससे हम क्या निकाल सकते है अपना average profit calculate कर सकते है तो फिर average profit calculate करने के लिए सबसे पहले हमें total profit निकाल लेंगे कितना कितना हमें given है भई 80,000 प्लस 1,30,000 प्लस 1,56,000 तो यह हमारा total आ जाएगा भई 3,66,000 ठीक है 3 years का हमें यहाँ पर average profit total number of years कितना है 3 years तो average profit हमारा निकल जाएगा average profit 3,66,000 divided by 3 हम कर देंगे तो यह हमारा आ जाएगा 3 बंजा 3 टूजा टूजा 1,22,000 हमारा निकल आया दो चीज हमने निकाल ली भई चीक है अब इस दो चीज जो हमारे निकले एक तो हमारे पास क्या आ गया सूपर प्रॉफिट एक हमारे पास क्या आ गया average profit तो इससे हम normal profit calculate कर सकते हैं ठीक है सूपर प्रॉफिट का formula क्या है सूपर प्रॉफिट क्योंकि normal profit भी हमें given नहीं है तो इसका formula क्या होता है average profit माइनस नॉर्मल प्रॉफिट एसे ही करते थे ना बच्चे तो सूपर प्रॉफिट तो हमारा निकल आया यहां पे 50,000 average profit है हमारा 1,22,000 माइनस नॉर्मल प्रॉफिट हमें calculate करना है ठीक है तो नॉर्मल प्रॉफिट को हम यहां ले आएंगे नॉर्मल प्रॉफिट नॉर्मल प्रॉफिट तो 1,22,000 माइनस 50,000 इसको यहां पे ले के आ जाएंगे तो यह हमारा एंपी कितना निकल आएगा नॉर्मल प्रॉफिट 72,000 ठीक है अब हमारा सूपर प्रॉफिट भी निकल गया average profit भी एंपी भी निकाल लिए अब एंपी से हम capital invested निकाल सकते हैं बई एंपी का formula हमारा क्या होता है capital investment into normal rate of return divided by 100 यह होता है न बच्चे अब देखो एंपी तो हमारा निकल आया बई नॉर्मल प्रॉफिट कितना 72,000 निकालना क्या है capital investment या capital employed right into NRR हमें question में given है कितनी 12% तो यहां पे हम कर देंगे 12 divided by 100 तो यह हां चला जाएगा भई 72,000 into उल्टा हो जाएगा 100 divided by 12 equals to capital employed equals to तो इसको देखो करो तो यह हमारा कितना आ जाएगा भई 6,000 तो यह हमारा आ जाएगा 6,000,000 ठीक है capital employed clear ठीक है 12 6,000 तो यह 6,000 आ गया into 100 हम कर देंगे तो यह हमारा कितना आ जाएगा 6,000,000 हमारी क्या निकल आए capital employed ठीक है I hope अच्चा आपको एक question समझ में आया होगा अगर आया होगा तो please मेरे वीडियो को like, share and comment जरूर करना और मेरे चानल को subscribe Thank you